लोकसभा के नए अध्यक्ष ओम बिरला राज्य विधानसभाओं में बैठक की कम होती संख्या से चिंतित हैं। सत्रहवीं लोकसभा का पहला सत्र होने के बाद वे सभी राज्य विधानसभा अध्यक्षों की एक बैठक बुलाने जा रहे हैं, जिसमें वे आग्रह करेंगे कि राज्य विधानसभाओं की बैठक की संख्या बढ़ाई जानी चाहिए। सूत्रों के मुताबिक ओम बिरला यह भी जानते हैं कि लोकसभा की कार्यवाही सुचारू ढंग से चले ताकि राज्य विधानसभाएँ इसे मिसाल बनाकर अपने यहाँ भी काम ठीक ढंग से निपटा सकें। स्पीकर के तौर पर सत्तावन साल के ओम बिरला ने लोकसभा में कामकाज के तरीके में बड़ा बदलाव किया है। सबसे बड़ा बदलाव नए सांसदों को भरपूर मौका देना है। कोटा से दूसरी बार सांसद चुने गए ओम बिरला को स्पीकर के रूप में बड़ी ज़िम्मेदारी मिली है। वे खुद जब चुनकर आए थे तब नए सांसद के रूप में उनके जो अनुभव रहे वे उसे अब बतौर स्पीकर लागू कर रहे हैं। तब उन्हें करीब एक साल तक बोलने का मौका नहीं मिल सका था। अब वे नए सांसदों को खूब मौका दे रहे हैं। अब तक करीब नौ नए सांसदों को शून्यकाल में बोलने का मौका मिल चुका है। नए सांसद इससे बेहद खुश हैं। नए सांसदों को मौका देने के लिए ओम बिरला शून्यकाल का समय बढ़ाने से भी नहीं हिचकिचाए हैं। कुछ ऐसे मौके भी आए जब खुद बिरला आसन पर बैठे रहे ताकि नए सदस्यों को बोलने का मौका मिलता रहे। इसके लिए उन्होंने अपना दोपहर का भोजन भी टाल दिया। सदन की कार्यवाही में किसी तरह का व्यवधान न हो, यह भी ओम बिरला सुनिश्चित कर रहे हैं। वो विपक्ष के सांसदों को आश्वासन देते हैं कि उन्हें बोलने का पूरा मौका मिलेगा। डीएमके के नेता टीआर बालू के साथ ऐसा ही हुआ। स्पीकर ने उनको दिया अपना वादा निभाया और उन्हें बाद में बोलने का पूरा मौका दिया। इसी तरह प्रश्नकाल को भी ओम बिरला कस रहे हैं। सांसदों से प्रश्न और मंत्रियों से उत्तर को संक्षिप्त और सटीक रखने को कहा जाता है। इसका नतीजा है कि औसतन अब आठ प्रश्नों का जवाब मिल रहा है, जबकि इससे पहले यह औसत करीब साढ़े चार था। मंत्रियों को कई बार आसन से टोका भी गया है। सांसदों को नसीहत दी गई है कि वे आसन के सामने न आएँ। इसी तरह यह भी कह दिया गया कि वे मार्शल के ज़रिए आसन को कोई आवेदन या पर्चा न भेजें। सभी सांसदों से कहा गया कि वे अधिकारियों के ज़रिए नए नियमों के तहत ही अपना आवेदन रखें। सूत्रों के अनुसार बिरला ने स्पष्ट कर दिया कि उनकी प्राथमिकता हर तरह से मौजूदा सत्र में सदन को ठीक से चलाने की है। इसके लिए वे विपक्ष के सांसदों से लगातार मिल रहे हैं। आज तृणमूल कांग्रेस के कुछ सांसदों ने उनसे मुलाकात की। बाद में इन सांसदों ने बताया कि उन्होंने ओम बिरला को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का एक पत्र सौंपा है, जिसमें ममता बनर्जी ने बिरला को बधाई दी है। ममता बनर्जी ने स्पीकर को प्रसिद्ध बंगाली मिठाई संदेश का एक डब्बा भी थी उनके सफल कार्यकाल की शुभकामनाएँ भी दी है।